वेल्कम फ्रेंड्स दोस्तों एक बात फिर से आपका मेरे इस चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत तो दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं ब्रश चलाने का सबसे आसान और बिल्कुल सही तरीका क्या है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम ब्रश को पकड़ना सीखेंगे तो हम ब्रश लेंगे और ब्रश को इस तरह से उंगली और अंगुठें की साहिता से यह तीसरी उंगली के उपर इस तरह से पकड़ेंगे और यह जो छोटी उंगली है इसको हम दिवार पर या बोर्ड पर इस तरह से लगा देंगे और इसी पर हम अपना सारा बेस बना कर यह इस तरह से स्ट्रॉक लगा देंगे तो ब्रश पकड़ने का यही सबसे आसान और सबसे अच्छा तरीका है तो मेरे एक दोस्त ने पूछा था कि ब्रश पकड़ना सिखाईए और उसके बारे में उस टॉपिक पर एक वीडियो बनाईए तो मैंने यह वीडियो उसी टॉपिक पर उस भाई के लिए उस दोस्त के लिए बनाया है तो जब हम सीधा लिखते हैं तो उंगली को सात में इस तरह जो यह छोटी उंगली है इस तरह इसको भी साती लाना है जब हम गुलाई में लिखते हैं तो उगली को एक जगा रखकर सिर्फ ब्रश को ही गुमाना है तो दोस्तो चैनल पर नए हैं मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें कोमेंट करें शेयर करें तो इस तरह से हम धीरे धीरे प्रयास करते हुए अक्षर को भी लिखेंगे और ब्रश को पकड़ना भी सीखेंगे दोस्तो अलग-अलग प्रकार के ब्रशों को चलाने का तरीका भी अलग-अलग है तो कुछ ब्रश ऐसे भी है जिने बिना किसी उंगली के साहिता से या बिना किसी बेस की साहिता से चलाना पड़ता है जैसे स्मॉल हेर फ्लैट ब्रश होते है उन ब्रशों को चलाने के लिए उंगली के बेस की अवशकता नहीं होती है तो और जो ये लॉंग हेर ब्रश है चाहिए फ्लैट में है या रौंड में है इन ब्रशों को चलाते समय आ नाना ही पड़ेगा डियर फ्रेंट्स अगर आप पेंटिंग राइटिंग सीखने का शौक रखते हैं पेंटिंग राइटिंग सीखना चाते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल पर जाकर मेरी हर वीडियो को देखें मैंने अपनी हर वीडियो में पेंट पैंटिंग का जो शुरू का समय है पैंटिंग शुरुआत कैसे करें इस विशे पर भी बहुत सारी वीडियो बनाई है पैंटिंग राइटिंग को सीखने के लिए किस-किस सामान या किस-किस उपकरण की आवशकता होती है जैसे पैंट ब्रश इत्यादी बगएरा तो आप म वह भी प्री हैंड राइटिंग में तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी हर वीडियो को जा कर देखें मैं उन वीडियो का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा और एंड स्क्रीन पर भी उन वीडियो को लगा दूंगा तो दोस्तों आप हर रोज ऐसे ही अभ्यास करते रहें, दोस्तों ये तो हातों का हुनर है, तो आप इसी तरह रोज अभ्यास करते रहेंगे, तो आप भी एक दिन इस हुनर को पा लेंगे, तो इनकी असंभब कुछ भी नहीं है, तो आप ब्रश लें और पैंट लें, आज से ही अपना प्रैक्टिस आरंब कर दें तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और मेरी अगली वीडियो देखने के लिए एंड स्क्रीन पर दिख रही वीडियो पर क्लिक करें और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं वहाँ पर मैंने इस वीडियो से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो का लिंक दिया है और साथ में मैंने अपना इंस्ट्राग्राम आईडियो का लिंक भी दिया है तो आप मेरे Instagram ID को follow करें और मुझे आपस स्वाल जवाब कर सकते हैं मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार और आप करते रहें अग्यास नमस्कार जैही